हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ते हैं अंटार्कटिका महाद्वीप और ये एक कॉन्टिनेंटल पार्ट है। जैसे कि आप लोग जानते हो, ये हमारा इंडिया वाला पार्ट है। इस इंडिया से आप नीचे की तरफ आप जाते हो, सदर्न वाले पार्ट में आप जाते हो, तो नीचे की तरफ जो आपको ये जो बिल्कुल वाइट दिख रहा है, बिल्कुल सफ़ेद महाद्वीप जो दिख रहा है, ये दुनिया का रोचक महाद्वीप है। जानते हैं आज इसके रोचक के बारे में कि किस तरीके की कौन-कौन सी रोचक बातें इसके अंतर्गत देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात ये आती है अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में कि ये बिल्कुल श्वेत महाद्वीप कहलाता है और इसकी जानकारी सबसे पहले किसने दी थी, इसकी जानकारी हम आपको यहाँ पर बताएंगे। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज करने वाला जेम्स कुक। जैसे कि दोस्तों, अंटार्कटिका महाद्वीप की खोज करने वाला जो व्यक्ति, ये जो है आपका, ये ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंटल पार्ट है, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है और इस ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज करने वाला व्यक्ति कौन था? James Cook. James Cook. और जो जेम्स कुक था, इस जेम्स कुक ने सबसे पहले अंटार्कटिका की जानकारी दी। इस जेम्स कुक ने अंटार्कटिका की जानकारी कब दी? इस जेम्स कुक ने अंटार्कटिका की जानकारी तब दी जब इसकी खोज करके जब वो रिटर्न की तरफ जा रहा था तो इसको अंटार्कटिका होने का कुछ आभास हुआ और इसने अपनी जो जानकारी है सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी के अंतर्गत इसकी जानकारी दी। जब अंटार्कटिका के बारे में कुछ बातें आने लगी तो बहुत से लोग इस अंटार्कटिका पर जाने के लिए प्रयास करने लगे और इस अंटार्कटिका पर जाने वाला पहला व्यक्ति, यहाँ इस अंटार्कटिका पर जाने वाला जो पहला व्यक्ति था वो कौन था? विलियम फैब्रिक विलियम सोसेन। ये जो महाद्वीप आपको दिख रहा है, ये वाला जो कॉन्टिनेंटल पार्ट आपको दिख रहा है, ये है अंटार्कटिका महाद्वीप। अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में हम बात करते हैं कुछ विशेष। अंटार्कटिका महाद्वीप, ये जो अंटार्कटिका महाद्वीप है, इस अंटार्कटिका महाद्वीप का कुल क्षेत्रफल आपको समझना है। ये विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप है, विश्व का पांचवा बड़ा महाद्वीप है। और ये महाद्वीप है सबसे नियर बाई जो है, सबसे निकट जो इसके महाद्वीप है वो आपको देखने को मिलेगा दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये वाला जो महाद्वीप है ये अंटार्कटिका महाद्वीप है और अंटार्कटिका महाद्वीप दक्षिणी America, South America continental part है, इसके जस्ट नियर बाई जो एरिया है ये पूरा अंटार्कटिका का है। तो सबसे नियर बाई अगर कोई महाद्वीप दूसरा पड़ता है तो वो कौन है? दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका। और ये जो दक्षिणी अमेरिका है और ये अंटार्कटिका महाद्वीप है, ये दोनों अलग होते हैं यहाँ से ड्रेक पैसेज द्वारा।
कौन से पैसेज के द्वारा? ड्रग पैसेज के द्वारा अलग होता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अंटार्कटिका महाद्वीप पर जो जाने वाले पहले व्यक्ति हैं उनके संदर्भ में और अंटार्कटिका के केंद्र में स्थित जो पहले व्यक्ति हैं उनके बारे में। तो यहाँ अंटार्कटिका की जानकारी सबसे पहले तो जेम्स कुक ने दी। अगर आपसे पूछा जाए जानकारी किसने दी, तो जानकारी सबसे पहले किसने दी थी? जेम्स कुक ने। इसकी जानकारी सबसे पहले किसके द्वारा दी गई है? जेम्स कुक के द्वारा। अंटार्कटिका की जानकारी सबसे पहले किसके द्वारा दी गई है? जेम्स कुक के द्वारा। लेकिन इस महाद्वीप पर जाने वाला व्यक्ति, महाद्वीप पर पहुँचने वाला व्यक्ति, कदम रखने वाला व्यक्ति, जो फर्स्ट पर्सन है, प्रथम व्यक्ति जो माना जाता है, वो कौन है? वह है Frederick William Sosen. Frederick William Sosen ये गया था दोस्तों 1820 ईस्वी में। कौन गया था? फैब्रिक विलियम सोसेन 1820 ईस्वी में। लेकिन सवाल ये भी उठता है दोस्तों कि इस महाद्वीप के केंद्र में दक्षिणी ध्रुव पर जो SOUTH POL है, बिल्कुल इस वाले केंद्र में जाने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो इस वाले केंद्र में जाने वाला जो पहला व्यक्ति है, केंद्र में जाने वाला पहला व्यक्ति की भी बात हम करते हैं, यानी केंद्र में या दक्षिणी ध्रुव पर जाने वाला पहला व्यक्ति, पहला व्यक्ति एजे बुल। कौन था दोस्तों? ये था एजे बुल, नॉर्वे का रहने वाला। तो सबसे पहले तो बात हो गई अंटार्कटिका महाद्वीप की जानकारी किसने दी? जेम्स कुक ने। इस महाद्वीप पर पहुँचने वाला पहला व्यक्ति फैब्रिक विलियम सोसेन। इस महाद्वीप पर बीच में स्थित जो दक्षिणी ध्रुव है, केंद्रीय वाला भाग है, वहाँ पर कदम रखने वाला, यहाँ पर पहुँचने वाला व्यक्ति था एजे बुल, जो कि नॉर्वे का रहने वाला था। तो दोस्तों हम बात करते हैं इस महाद्वीप के बारे में और रोचक तथ्यों के बारे में, और, और रोचक तथ्य इसके संदर्भ में क्या है हमारे यहाँ पर। तो हम बात करते हैं अंटार्कटिका के उपनाम।
तो अंटार्कटिका के उपनाम कौन-कौन से हैं, हम यहाँ पर बात करेंगे इसके निकनेम को लेकर के। तो सबसे पहले इसको कहा जाता है श्वेत महाद्वीप। क्या कहा जाता है? श्वेत महाद्वीप। जैसे कि आपको दिख भी रहा है कि बिल्कुल सफेद है। श्वेत महाद्वीप इसको क्यों कहा जाता है, जरा जानते हैं इसके बारे में। क्योंकि दोस्तों इसका 98% एरिया, इस महाद्वीप का टोटल जो लैंड पार्ट है उसका 98% भाग बर्फ से ढका रहता है, बर्फ के नीचे है। दूसरी हम बात करते हैं, इस महाद्वीप को गतिशील महाद्वीप बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इस महाद्वीप को बोलते हैं गतिशील महाद्वीप। गतिशील महाद्वीप इसको कहते हैं। तो गतिशील महाद्वीप इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े glacier हैं, हिमनद हैं। यहाँ पर क्या मिलते हैं? हिमनद। और जो बहुत सारे जो हिमनद हैं ये धीरे-धीरे गति करते रहते हैं, तो गतिशील महाद्वीप इसको बोलते हैं, हिमनदों की गति के कारण। नेक्स्ट हम बात करते हैं, तीसरा इसका निकनेम है, इसको निर्जन महाद्वीप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्जन महाद्वीप। तो जब निर्जन महाद्वीप की बात आती है तो दोस्तों यहाँ पर एक भी व्यक्ति नहीं रहता, एक भी व्यक्ति स्थायी रूप से नहीं रहता, स्थायी रूप से नहीं रहता। यह अलग बात है कि यहाँ पर रिसर्च करने के लिए चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पर परमानेंट जो रेजिडेंस के रूप में यहाँ पर एक भी व्यक्ति नहीं रहता। वहीं हम बात करें इसके अगले नाम को लेकर के, अंटार्कटिका के अगले नाम को लेकर के, कि इस महाद्वीप को और किस नाम से जाना जाता है। निर्जन महाद्वीप कहते हैं, गतिशील महाद्वीप कहते हैं, श्वेत महाद्वीप कहते हैं, और इसको बोलते हैं विज्ञान को समर्पित महाद्वीप। किसको? विज्ञान को समर्पित महाद्वीप, विज्ञान को समर्पित महाद्वीप। सवाल ये उठता है कि इसको विज्ञान को समर्पित महाद्वीप क्यों कहते हैं? तो दोस्तों इसको इसलिए विज्ञान को समर्पित महाद्वीप कहते हैं क्योंकि इसके बारे में पूर्ण रूप से अभी, अभी वैज्ञानिक खोज अभी बहुत सारी बाकी है। विज्ञान यहाँ पर उस तरीके की खोज अभी पूरी तरीके से नहीं कर पाया जो कि अभी यहाँ पर रहस्य के रूप में दबे पड़े हैं। जैसे कि इस महाद्वीप के अंदर नीचे वाले भाग में बर्फ के जस्ट नीचे बहुत सारे कोयले के भंडार हैं, बहुत सारे खनिजों के भंडार हैं, इसलिए इसको विज्ञान को समर्पित महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। अब हम बात करते हैं इस महाद्वीप के ऊपर मिलने वाले जीवों को कि इस महाद्वीप पर कोई जीव भी मिलते हैं क्या? तो बिल्कुल इस महाद्वीप पर बहुत सारे जीव मिलते हैं और इन जीवों को लेकर के हम बात करते हैं कि इस महाद्वीप पर जो जीव मिलेंगे वो जीव कौन-कौन से हैं यहाँ पर, उनको लेकर के। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, महाद्वीप पर कौन कौन से जीव मिलते हैं? व्यक्ति तो नहीं मिलते, ये तो हमें पता है कि स्थायी रूप से कोई भी व्यक्ति नहीं रहता है, लेकिन यहाँ पर मिलता है पेगविन, पेगविन पक्षी मिलता है। इसके अलावा सील, वालरस, मछलियां मिलती हैं। और इसके अलावा यहां पर मिलता है आपको क्रील मछलियों के झुंड। ये मत्स्य मिलती हैं जो कि ठंडे पानी में रहती हैं। कौन से पानी में रहती हैं? ठंडे पानी में। यहां पर कुछ वनस्पतियां भी मिलती हैं, वनस्पतियों की बात कर सकते हैं। वनस्पतियां कौन-कौन सी मिलती हैं, क्या आप जानते हो? यहाँ पर मिलने वाली जो वनस्पतियां हैं, ये वनस्पतियों का इंपॉर्टेंस बाकी के अन्य महाद्वीप के वनस्पतियों से अलग है, और वो क्या है? लाइकेन एंड मॉस। लाइकेन की बात करते हैं दोस्तों, ये लाइकेन को प्रदूषक संकेतक माना जाता है। जब पृथ्वी पर बहुत ज्यादा पॉल्यूशन हो जाता है तो इसको इंडिकेट करने वाली अगर कोई वनस्पति मानी जाती है वो लाइकेन है। और लाइकेन वनस्पति, मॉस वनस्पति ये कहाँ पर मिलती है आपको? अंटार्कटिका महाद्वीप पर। तो ये अंटार्कटिका महाद्वीप है जिसके संदर्भ में आपको कुछ सूक्ष्म जानकारी आपको प्रोवाइड कराई गई है। और इस महाद्वीप को आप फिर से देख सकते हो, बड़े गौर से देख सकते हो। ये जो महाद्वीप है आपका, ये महाद्वीप आपका इंडिया के जस्ट नीचे वाले पार्ट में, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये इंडिया वाला भाग है। आप इंडिया से जस्ट नीचे की तरफ चलते जाओगे, यानी कि पूरा हिंदी ओशियन कवर करके जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जाओगे तो यहाँ आपको कौन सा महाद्वीप मिलेगा? आपको यह अंटार्कटिका महाद्वीप मिलेगा। ये व्हाइट है, जैसे आपको दिख रहा है, मैंने बताया है आपको कि ये सफेद महाद्वीप है और ये पूरी तरीके से श्वेत महाद्वीप है, क्योंकि यहाँ पर बर्फ जमी हुई है, हमेशा बर्फ जमी रहती है, वर्ष भर बर्फ जमी रहती है। केवल इसके ये जो किनारे किनारे वाला जो भाग है ना, इस ये भाग केवल यहाँ पर गर्मियों के दिनों में, यानी कि मकर अयनांत के टाइम पे जब सूर्य मकर रेखा पर सीधा होता है, उस समय यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु होती है, जो कि लगभग 22 दिसंबर पर होता है। तो यहाँ पर इस ऋतु में यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु होती है और ग्रीष्म ऋतु के दौरान यहाँ का कुछ भाग थोड़ा सा पिघल जाता है किनारे वाले भाग पे, और उसी दौरान यहाँ पर रिसर्च करने वाले वैज्ञानिक दल जाते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि अब तक भारत के कितने खोजी दल अंटार्कटिका महाद्वीप पर खोज के लिए जा चुके हैं, या भारत कितनी बार अपने यहाँ पर खोजी दलों को भेज करके कितने वैज्ञानिक अनुसंधान कर चुकी हैं, इसको लेकर के कमेंट्स में बताइए। और इसके अधिक जानकारी इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम फिर बात करेंगे।